दूर किसी जंगल में एक रानो चिड़िया रहती थी और उसका एक बेटा था जिसका नाम कुकू था। पास ही कालू कौआ का घोंसला था। उसके बेटे का नाम जग्गू था। कालू कौआ और रानो चिड़िया बहुत ही लंबे समय से एक साथ ही रहते थे, इसलिए उनकी अच्छी दोस्ती भी थी। फिर एक दिन वो चिड़िया कालू कौआ के पास आती है। कालू भैया, आजकल तो हमारे जंगल में आसपास भोजन मिलता ही नहीं है। भोजन की तलाश में हमें दूर दूर जाना पड़ता है।
हाँ हाँ चिड़िया, कल ही तो मैं गया था बहुत दूर भोजन के लिए। फिर कहीं जाकर मुझे दो दाने चने के मिले थे।
हम ऐसा करते हैं कि भोजन बारी बारी ले आते हैं। एक दिन आप बच्चों के पास बैठे तो मैं भोजन ले आऊं और एक दिन मैं बैठूं तो आप भोजन ले आएं। कालू कौआ को रानो का बात बहुत अच्छा लगता है और कौआ मान जाता है।
मुझे कोई ऐतराज नहीं है, ऐसे हमारी भोजन की चिंता भी खत्म हो जाएगी।
तो फिर आज मैं भोजन ले आती हूँ और आप बच्चों के पास बैठिए। फिर चिड़िया भोजन लेने चली जाती है और कालू कौआ जग्गू को लेके कुक्कू के घोंसले में आकर बैठ जाता है। चिड़िया तो उड़ते उड़ते बहुत ही दूर निकल जाती है और उसे कहीं भी आसपास भोजन नहीं मिलता। चिड़िया थोड़े और आगे जाती है। इस तरह चिड़िया पहाड़ों की ओर चली जाती है। चिड़िया बहुत थक जाती है और थोड़े देर के लिए एक पेड़ पर बैठ जाती है। चिड़िया का ध्यान पास वाले पत्थर पर जाता है। वहाँ एक चील का बच्चा पत्थर के नीचे दबकर रो रहा था। मुझे बचा लो, कोई तो मुझे बचा लो, मुझे बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है। कोई इस पत्थर के नीचे से निकाल दे बाहर। मुझे इस छोटे चील के बच्चे की मदद करनी होगी। क्या हुआ अगर ये चील का बच्चा है तो? है तो एक नन्ही सी जान, इसकी जान बचानी होगी। ऐसा सोचकर चिड़िया वहाँ जाती है और पूरे ताकत लगाकर पत्थर को गिरा देती है।
और चील के बच्चे को बाहर निकाल लेती है। आंटी चिड़िया, आपने मेरी जान बचाई। मुझे उस पत्थर के नीचे बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा था। बेटा, जब मम्मा पापा घर में ना हो तो उल्टा सीधा शरारत नहीं करते हैं। मैं तो आंटी बस पत्थरों से खेल ही रहा था, तभी ये पत्थर आकर मुझ पर गिर गया। फिर मम्मा चील वहाँ आ जाती है और रानो को अपने घोंसले में देखकर दंग हो जाती है।
अरे चिड़िया, तुम मेरे घोंसले में क्या अपनी बलि चढ़ाने आई हो?
तब तक से चिड़िया कुछ बोलती, चील का बेटा बोल पड़ता है, मम्मा, आंटी चिड़िया ने मेरी जान बचाई है। ये पत्थर मेरे ऊपर गिरा हुआ था और मैं दर्द से तड़प रहा था। आंटी ने पत्थर से मुझे बाहर निकाला है। ये सब सुनकर चील रोने लगती है। चिड़िया, आप बहुत अच्छी हो, आपने मेरे बच्चे की जान बचाई है। मैं कैसे इस एहसान का बदला उतारूंगी? चील बहन, मैं तो भोजन के खोज में निकली हुई थी और मेरा ध्यान आपके बच्चे पर पड़ गया। अरे चिड़िया, तुम्हारा क्या नाम है? मेरा नाम रानो चिड़िया है और मेरे बेटे का नाम कुक्कू है। हम यहीं पास के जंगल में रहते हैं। कभी उधर जाना हुआ तो मैं आऊँगी आपके घर, और कोई बड़ा पक्षी अगर आपको तंग करे तो आप मुझे ज़रूर बताना। ठीक है चील दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब मुझे भोजन के खोज के लिए भी जाना है। चिड़िया, ये कुछ फल है, ये आप अपने साथ ले जाएं। चिड़िया फिर फल लेकर अपने घर के तरफ वापस चल देती है। कौआ और उसके बेटे बहुत भूखे थे और ये ताज़े ताज़े फल देखकर वो दोनों बहुत खुश होते हैं।
चिड़िया, वाह वाह, आज तो मज़ा आ जाएगा ताज़ा ताज़ा फल खाने में।
हाँ हाँ कालू कौवे, अभी तक मैंने भी फल नहीं खाए, अब हम सब मिलकर एक साथ ही फल खाएंगे।
अगले रोज भोजन लाने की बारी कौवे की थी। इस कारण चिड़िया अपने बेटे को लेकर कौवे के घोंसले में आ जाती है। कौवे भैया, आज आपकी बारी है, मैं बैठी हूँ बच्चों के साथ घोंसले में और आप जाकर भोजन ले आए।
हाँ हाँ चिड़िया, मैं जा रहा हूँ भोजन लाने।
और फिर कालू कौवा भोजन के खोज में चला जाता है। कालू कौवा के जाते ही जग्गू को शरारत सूझती है और वो रानू से कहता है, आंटी आंटी मुझे बहुत जोर के प्यास लगी है, पानी ला दे। जग्गू बेटा, अभी सुबह ही तो पानी पिया है आपने और अभी फिर से प्यास लग गई। कुकू बेटा, तुम कोई शरारत मत करना, मैं अभी जग्गू के लिए पानी लेके आती हूँ। जैसे ही रानू चिड़िया वहाँ से जाती है, जग्गू कुक्कू से कहता है,
कुक्कू मैं तो जा रहा हूँ थोड़ा घूमने फिरने, तुम्हें भी चलना है तो चलो।
नहीं मम्मा घर में नहीं है, हम कहीं नहीं जाएंगे। और जग्गू, ऐसे बाहर जाना ठीक नहीं, मम्मा भी मना करके गई है।
डरपोक चिड़िया का बच्चा, मैं तो कौआ हूँ कौआ, मैं किसी से नहीं डरता।
फिर जग्गू कौआ कुकू की कोई बात नहीं सुनता और वहाँ से भाग जाता है। जग्गू को कुछ पता नहीं था कि वो कौन से दिशा में जाए, उसे बस ऊंचे ऊंचे पहाड़ नजर आते हैं और वो सीधा उन पहाड़ों की दिशा में चला जाता है और जाकर एक पेड़ पर बैठ जाता है। उसे क्या पता कि ये इलाका चीलों का है। अभी वो बैठा ही था, वहाँ एक चील आ जाती है और आकर उसे पकड़ लेती है।
हा हा हा, आज तो शिकार का मजा ही आ गया, थोड़ा भी मेहनत नहीं करना पड़ा, शिकार खुद पर खुद मिल गया। आज तो मुझे भूख नहीं है, कल मैं इसे खाऊंगी। कल तो मेरी बहन भी आने वाली है, फिर दोनों बहन मिल बांट कर इसे खाएंगे।
फिर वो जग्गू को अपने साथ लेके चली जाती है। चिड़िया भी नदी से पानी लेके आ जाती है। कुक्कू, कहाँ गया जग्गू? वो कहाँ चला गया? मम्मा, जैसे ही आप गई थी वैसे ही उसने मुझसे कहा चलो घूमने चलो, लेकिन मैंने मना कर दिया और वो चला गया। चिड़िया रोने लग जाती है। जग्गू, क्या किया ये आपने? अब आपका पापा मुझ पे कहाँ विश्वास करेगा? बेटा, आप कहाँ चले गए?
फिर वहाँ कालू कौवा भी आ जाता है। वो तो जग्गू को वहाँ ना देखकर बहुत गुस्से में आ जाता है।
अगर मेरे जग्गू को कुछ हो गया चिड़िया, तो मैं तुम्हारे कुक्कू को नहीं छोड़ूंगा।
कालू भैया, इसमें मेरा कोई दोष नहीं है। जग्गू ने खुद शरारत की और यहाँ से भाग गया। अब आपस में लड़ने से अच्छा हम जग्गू को ढूंढने जाते हैं। कुकू बेटा, तुम यही घोंसले में रहना और छुपकर घोंसले में ही बैठ जाना और कहीं मत जाना।
चिड़िया और कालू कौवा जग्गू के खोज में
निकल पड़ते हैं। वो नदी पे जाते हैं, वहाँ भी जग्गू नहीं था। फिर थक हार कर एक पेड़ पर बैठ जाते हैं।
चिड़िया, ये सब तुम्हारे कारण हुआ। वो तो बच्चा था, पर तुम क्यों पानी लेने चली गई? अब मैं कहाँ से लाऊंगा अपना बेटा?
कालू भैया, जग्गू कह रहा था कि उसका मन घबरा रहा है, इसलिए मैं पानी लेने चली गई थी। कालू भैया, हम पहाड़ों की दिशा में चलते हैं, हो सकता है जग्गू वहाँ चला गया हो। और वो पहाड़ों की तरफ चले जाते हैं।
अरे रानो चिड़िया, आज फिर इधर कैसे? मैं तो आपको जानती हूँ, परंतु दूसरे चीलों से बचकर रहा करो।
चील दीदी, हमारा एक छोटा कौवा कहीं खो गया है।
मेरा बेटा है वो, जग्गू है नाम उसका। हम उसी के खोज में निकले हैं।
अच्छा, एक छोटा बच्चा तो मेरी बहन भी शिकार करके लाई है। चलो मैं लेके जाती हूँ उसके पास आप लोग को। फिर वो सब जल्दी जल्दी वहाँ जाते हैं।
हाँ, ये मेरा ही बेटा है जग्गू। पापा, पापा मुझे बचा ले, मैंने ही शरारत किया था। रानो आंटी मुझे माफ़ कर दे, फिर मैं ऐसे कभी नहीं करूँगा।
फिर वो चील उस छोटे से बच्चे को वापस लेकर कौवा और रानो को दे देती है।
रानो चिड़िया, मैंने तुम्हें सहेली कहा है, कोई भी काम हो तो बताना मुझे।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद चील दीदी। फिर वहाँ से सब हंसी खुशी वापस लौट जाते हैं। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है, हमें अपने बड़ों की बात माननी चाहिए। प्यारे दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगती है तो कमेंट करके बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।